केताना थाम सितंबर अक्ट्वर हैली बुकिंग फुल मेरा आज का वीडियो केताना थाम के हैली बुकिंग को लेकर जुड़ा है जिसके मात्व से मैं आपको बताने वालों कि भाई अब सितंबर और अक्ट्वर की बुकिंग फुल हो चुकिए अब आपको क्या करना है तो च देंगे सितंबर से बैके टीस अक्टवर तक की खौल दी खई थी दस महीश के लेके 20 जून तक की booking तो उसी दिन फूल जुकी थी लेकिन जो हमाई सितंबर और अक्टवर की यूदि यानि 15 सितंबर से लेके 31 की बुकिंग यह कंटीनू चलती रही लेकिन जब आप लास्ट टाइम इनों ने अपनी बुकिंग खोरी थी जो कि 6 तारिक को आप सभी याद होगा 6 तारिकों ने कैंसलेशन बुकिंग खोरी थी उस टाइम इनों ने सभी लोगों को अक्टुवर की डेट दिखाई तो लोगों लगा वहीं अक्टुवर की बुकिंग ऑपन है और लोगों ने अपनी अक्टुवर की की बुकिंग कर लेकिन मैं आप सभी को पता जाओंग गए जो बुकिंग थी यह भी कि बहुत अठाइस उनती तीस इकतिस अठाइस भी आइधिंग एक ही होगी यहां से फिराल मैं कंटीनू करता हूं यहां देकि एक ही बचा है मैं दिवार से आता हूं और यहां से मैं 31 सेर्च करता हूं तो 31 सेर्च में अभी आपको काफी सारे स्टोट देखना को मिल तो बहुत ही कम लोग वहां जाते हैं जिसके से यहां स्टोट अबलेबल है अब आप मैंसे बहुत से लोग ऐसे हैं जिनने मालूमी नहीं नहीं दा कि भई बुकिंग खुल गई थी तो आप क्या करें तो देखिए इन्होंने यहां साफ साफ मेंशन कर रखा है कीप चेकिं कर रखा है कि आप यहां कंटीनू चेक करता रही है हो सकता है कोई टिकट कैंसल करें तो आपको यहां देख जाए तो देखिए यह तो बहुत जोने मैनत वाला काम दे दिया है लोग कब तक इसको कंटीनू चेक करेंगे बट अभी जो बुकिंग है 21 से लेके 14 सितंबल तक क इसी बुकिंग अभी ओपन नहीं हुई है वो इसलिए ओपन नहीं हुए क्योंकि उस टाइम बारिश का मौसम होता है और गिंती की दो ही हैली कंपनी चलती है इस सारी की सारी हैली कंपनियां अमनाच चली आती है तो अकर आपको एक सितंबल से लेके 15 सितंबल के बीच की ब करना होगा और बुकिंग बहुत जारा फास्ट होगी उसमें भी आपका एक उनमें सारा का सारा फूल उड़ाएगा तो बुकिंग का आपको इस पेसल ध्यान रखना है इसी वेबसाट पर देखे कुछ ना कुछ अपडेट आएगा हाला कि अगर आपको अक्ट्वर की बु करना होगा यह बहुत मेहनत का काम है तो मैं तो आपको यही सलाद दूँगा आप हैली कोटर के चक्र में ना रही है आप पैदल यात्रा करिए क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको टिकट मिलेंगे और पता नहीं कब कौन कहां से क्या कैंसिल कर रहा कितने टिकट क्योंकि बहुत से लोगों को लगता था कि एक एक दो-दो दीन की बगिंग खोड़ते हैं या एक एक हफ्ते की बगई खोलते लेकिन यह यह मजी करें पर आप बगिंग सारी की सारी फुलो चुकि है तो अब आपके चांस बहुत कम है बाकि आप ऐसे लोकों से भी बचके करे जो आपको बोलते कि वहीं हमारे पास टिकेट पड़ा है तो वह आपको क्या आपको चूद्ब लगाने के लिए नहीं टिकट देने के लिए नहीं लेकिं डुप्लिकेट देंगे इसका दूसरा कोई ओप्षन नहीं है तो ऐसे लोके से बिल्कुल बचके रही है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोली क्योंकि इसी तरह की वीडियो में आप सभी लोग आगे भी लात रहूंगा तो आज के लिए बस इतना ही हरर महादेव